ये लो फ़ैन जो है, फ़ैन का स्पीड वो कम हो गया, लो, ठीक है। दूसरा, ये टाइमर आपको कितने टाइम के बाद बंद करना है। अभी हम लोग ये बॉक्स को खोल के देखते हैं हीटर में क्या क्या साथ में आता है। और खोलने से पहले हम लोग देखते हैं कि इसके स्पेसिफिकेशन क्या क्या है, क्या दिए हुए हैं, ठीक है। ये किस चीज़ के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। Garage, bedrooms, bathrooms and more, मतलब जो एक स्पेसिफिक जगह है, जितनी जो एक एरिया है, कौन से कितने एरिया तक आप ये यूज़ कर सकते हैं, उसके उसका स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है, ठीक है। ये plug and directly into wall, जो आपका वॉल के ऊपर इलेक्ट्रिसिटी का पॉइंट्स रहते हैं वहाँ पे आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। एडजस्टेबल थर्मोस्टेट, मतलब आप टेम्परेचर आप एडजस्ट कर सकते हैं। और programmable twelve hours timer, twelve hours timer दिया हुआ है, जो आप चालू भी कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं, ठीक है। Four hundred powerful four hundred watts, B D one sixty seven, ठीक है। तो ये पाउडर रूम के लिए, bedroom, living room, garage, office और डाउन, इसके स्पेसिफिकेशन यहाँ पे दिए। स्पेस सेविंग डिज़ाइन, अच्छा छोटा सा एक ये डिज़ाइन है। एडजस्टेबल थर्मोस्टेट, अच्छा इसका टेम्परेचर कितना एडजस्ट कर सकते हैं, कितना आप रख सकते हैं, 15 degree centigrade to 32 degree centigrade में। Twelve hours programmable timer, timer आप बंद आप ट्वेल्व आवर्स में कर सकते हैं, मतलब पंद्रह मिनट, बीस मिनट, एक घंटा, दो घंटा चालू रख के वो ऑटोमेटिकली बंद कर सकते हैं। इसका जो फ़ायदा है, ये क्यों यूज़ करना चाहिए वो मैं अभी बताऊंगा। डिजिटल एलईडी डिस्प्ले, इसके लिए जो टेम्परेचर वगैरह डिस्प्ले है वो एलईडी डिस्प्ले तो आपको डायरेक्टली समझ में आएगा, मतलब ऑटोमेटिकली शट ऑफ नहीं होगा, वहाँ पे आपको टेम्परेचर भी दिखेगा कि कौन सा है, कितना टेम्परेचर है। विस्पर क्वाइट ऑपरेशन, अच्छा आवाज़ नहीं करता है, quiet perform its action. High and low speed setting, आप टेम्परेचर, ये जो फ़ैन का स्पीड है वो कम और ज़्यादा रख सकते हैं। बिल्डिंग सेफ्टी फीचर, कौन से सेफ्टी फीचर भाई? सेफ्टी सेरामिक हीटिंग एलिमेंट, अच्छा इसमें जो हीटिंग एलिमेंट दिया हुआ है वो सिरेमिक हीटिंग एलिमेंट है, वो दिखाऊंगा मैं कौन सा सिरेमिक हीटिंग एलिमेंट है और वो क्यों यूज़ करते हैं। Stay cool plastic hosing, plastic hosing में आ, वो सब पूरा पैक किया हुआ है। ऑटो शट ऑफ, जो टेम्परेचर उतना जो आप रखते हैं उतना अगर टेम्परेचर आता है, उसमें थर्मोस्टेट दिया हुआ है तो वो जब आता है वो टाइम पे बंद हो जाता है। Quick and easy heat anywhere, ठीक है। देखते हैं खोल के कैसा है अंदर।
ये भाई कहाँ से ओपनिंग है? यहाँ से, ठीक है। ये खोल रहे हैं या अच्छा, ऐसे बैग में और कुछ है क्या अंदर? नहीं है शायद। देखते हैं ये, ठीक है। ये मैं बैग निकालता हूँ। अच्छा, इसको वायर वही वगैरह नहीं है, डायरेक्टली आप वॉल पे इंसर्ट करके चालू कर सकते हैं, तो वायर कनेक्शन नहीं है, ठीक है। ये डायरेक्ट आपको कनेक्ट करना होगा अब प्लग में। ये स्विच ऑन ऑफ स्विच यहीं पे दिया हुआ है, ठीक है। ये स्पीड और ये टाइमर है, ये कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखेंगे हम लोग कैसा चालू करके। ये नीचे फ़ैन दिया हुआ है, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, क्योंकि ये नीचे में ऐसा कुछ पैक नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर पैक होगा, पैक अगर होगा तो ये बाहर से हवा लेता है और ये हवा यहाँ से बाहर जाती है। बाहर आते टाइम जो सिरेमिक इसमें दिए हुए हैं, सिरेमिक उसके ऊपर ये कॉइल है जो गर्म होती है, जो हीट होती है, उसके ऊपर से वो हवा बाहर आती है, वो टाइम पे वो हीट होती है। अगर ये फ़ैन बंद हो जाएगा या यहाँ से हवा नहीं जाएगी तो यहाँ से भी गर्म हवा नहीं आएगी, ठीक है। तो उसका आपको केयर करना है, देखना है वो, ठीक है। हम लोग अभी चालू करके देखते हैं और क्या है इसमें। ये तो है एलईडी, हम लोग चालू करके देखते हैं कैसे है, कैसे काम करता है। ओके, ठीक है, लगाते हैं। हाँ, इसमें वार्निंग दी गई है क्योंकि ये हीटर है, ठीक है, और हवा अंदर जाके बाहर गर्म हवा आती है, हीट होती है और इलेक्ट्रिसिटी भी यूज़ होती है, तो आपको इसके लिए जो प्रिकॉशंस है वो तो लेने ही है, ठीक है। उसमें उन्होंने क्या प्रिकॉशंस दिए हुए हैं, warning risk of risk of fire, keep combustible material such as furniture, papers and curtains at least a feet three feet to three metres, मतलब वही three feet almost three metre होता है, from the front of the heater and away from the sides of the rear. मतलब जो ज्वलनशील पदार्थ है, जो आग पकड़ सकते हैं, वो इसे दूर रखने के, इन शॉर्ट। और दूसरे भी क्या चीज़ है वो भी हम लोग देखते हैं कि कौन सी केयर लेनी है।
अच्छा made handy heater model number power 400 and watt voltage कौन से कितना रिक्वायरमेंट है इसको? Voltage 220 to 240 volt fifty to sixty hertz जो अपना फ्रिक्वेंसी रहता है। uh, तो ये तो है ही टू नॉट कवर कवर नहीं करना है क्योंकि यहाँ से जो हवा आएगी हवा अगर नहीं जाएगी अंदर तो बहुत से दूसरे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अभी हम लोग इसको कनेक्ट करके देखते हैं डायरेक्टली पावर को इलेक्ट्रिसिटी को। ठीक है? ये हम्म, अंदर लगाता हूँ और ठीक है ये बैठ गया। ये चालू किया मैंने ये चालू हो गया। ठीक है। आ, ये लो फ़ैन जो है फ़ैन का स्पीड वो कम हो गया लो। ठीक है। दूसरा ये टाइमर आपको कितने टाइम के बाद बंद करना है। ठीक है एक मिनट दो मिनट तीन मिनट आपका टेम्परेचर है वो टेम्परेचर रीच होने के बाद कितने मिनट में बंद करना है। ठीक है ये जो टेम्परेचर है आपको सेट करना है यहाँ पे 22 डिग्री सेंटीग्रेड 21 डिग्री सेंटीग्रेड जो मिनिमम है वो 17 डिग्री सेंटीग्रेड है। ठीक है 15 कितना हो रहा है यहाँ पे? 17 15 वहाँ पे कुछ 17 दिया था। अच्छा यहाँ पे 19 डिग्री हम लोग देख रहे हैं 19 डिग्री जो मिनिमम डिग्री सेंटीग्रेड है। फिर आप जो ये बढ़ा सकते हैं, ठीक है, ये मैक्सिमम 32 डिग्री सेंटीग्रेड जो रूम टेम्परेचर होता है वहाँ तक आप बढ़ा सकते हैं। ये 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक आ गया। ठीक है 32 डिग्री सेंटीग्रेड आने के बाद आपको ये कितना पाँच मिनट में बंद करना है। तो जब पाँच मिनट हो जाएंगे 32 डिग्री सेंटीग्रेड आता है रूम का टेम्परेचर तो वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देख सकते हैं भी यहाँ पे 32 डिग्री तो रखा हुआ है, काफ़ी गर्म हवा आ रही है अभी। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं गर्म लाल लाल जो ऊपर की कॉइल है सिरेमिक के ऊपर की, ठीक है, तो वो काफ़ी रेड कलर की आप ये देख सकते हैं, रेड कलर की हो चुकी है यहाँ पे। ठीक है, काफ़ी गर्म लग रहा है, काफ़ी गर्म हवा आ रही है, आवाज़ भी आ रहा है फ़ैन का। फ़ैन से नीचे से जो हवा है वो लेके सक करके यहाँ से वो एग्जॉस्ट कर सक, वो यहाँ से बाहर निकलता है। ठीक है, ओ। ठीक है, मैं अभी इसको बंद करता हूँ। तो इसमें सेफ्टी है कि थर्टी टू डिग्री सेंटीग्रेड या आप स्पेसिफाइड टेम्परेचर एक रखते हैं तो टेम्परेचर आने के बाद वो बंद हो जाता है। ठीक है, नहीं तो कैसा क्या हो जाएगा, यहाँ से जो आपके घर में ऑक्सीजन रहता है ऑलरेडी, ठीक है, तो ऑक्सीजन यहाँ से गर्म कॉइल की वजह से वो कम हो सकता है। और दूसरे जो अपने फिज़िकल डैमेज है ऑक्सीजन की कमी होने से डेंजरस हो सकता है। इसके लिए इसका एक एक पीरियड के बाद बंद होना ज़रूरी है या बंद करें, नहीं तो आपका जो ये ऑटोमेटिक स्विच ऑफ है वो ऑन करके रखिए। इसका जो पिन है जो प्लग में डालते हैं तो ये आप रोटेट कर सकते हैं, ये यहाँ पे दिया हुआ है डायरेक्शन, आप ऐसा रोटेट कर सकते हैं तो होराइजोंटल या, या वर्टिकल आपको जैसा कंफर्टल कंफर्टेबल लगे वैसा आप रख सकते हैं।